नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना की तीसरी लहर में बच्चे नहीं होंगे प्रभावित, स्वास्थ्य मंत्रालय। कोरोना की तीसरी लहर में बच्चे बुरी तरह प्रभावित होंगे यह कहना सही नहीं है, क्योंकि सीरो सर्वे में यह बात सामने आई है कि सभी आयु वर्ग के लोगों में सीरो पॉजिटिविटी एक समान है। बावजूद इसके सरकार तीसरी वेव से निपटने में कोई कोताही नहीं बरत रही है। उक्त बातें स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही। बता दें, ग्रामीण क्षेत्रों में 18 वर्ष से कम आयु के व्यक्तियों में सीरो पॉजिटिविटी दर छप्पन प्रतिशत और 18 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति में तिरसठ प्रतिशत है। जानकारी से पता चला है कि बच्चे संक्रमित थे, लेकिन यह बहुत हल्का था। मौसम विभाग ने बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बनने व झारखंड में मानसून के सक्रिय रहने के कारण अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के अनुसार 24 जून तक मानसून की बारिश होती रहेगी। इस बीच झारखंड के कई जिलों में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई है, जबकि कई जिलों में वज्रपात की भी आशंका है। इधर राजधानी में रुक रुक कर बारिश होने से जनजीवन प्रभावित हो गया है। Jac board 10वीं बारहवीं रिजल्ट जारी होने की संभावित तिथि 20 July. झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट के रिजल्ट की तैयारी जोरों पर है। बता दें, फार्मूला तय होने के बाद इसमें तेजी आ गई है। सात जुलाई तक राज्य के सभी स्कूलों व कॉलेजों को इंटरनल असेसमेंट का अंक देने का निर्देश दिया गया है। ऐसा संभावना है कि मैट्रिक इंटर का रिजल्ट 20 जुलाई तक आ सकता है। बता दें, झारखंड में मैट्रिक इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 के परीक्षार्थियों के मूल्यांकन की प्रक्रिया तय कर दी गई है। कक्षा नौ व ग्यारहवीं की परीक्षा के प्राप्तांक को इस वर्ष मैट्रिक इंटर के रिजल्ट का मुख्य आधार बनाया गया है। कोरोना की तीसरी लहर से बचने के लिए सीएम ने की विशेषज्ञों डॉक्टरों से बातचीत। राज्य में कोरोना की तीसरी लहर से निपटने की तैयारी शुरू कर दी गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने संभावित तीसरी लहर के स्वरूप और बचाव पर देश भर के विशेषज्ञ चिकित्सकों से बात की। विशेषज्ञों ने लगातार रूप बदलते कोरोना वायरस की तीसरी लहर में बच्चों पर ज़्यादा प्रभाव पड़ने की आशंका जताई है। हालांकि उन्होंने कहा है कि इसका अर्थ यह नहीं निकाला जाना चाहिए कि तीसरी लहर से वयस्क प्रभावित नहीं होंगे। पंचायत सचिव अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री से लगाई अंतिम मेधा सूची जारी करने की गुहार। झारखंड में पंचायत सचिव अभ्यर्थियों ने शुक्रवार को ट्विटर पर अंतिम मेधा सूची जारी करने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से गुहार लगाई है। पंचायत सचिव अभ्यर्थियों ने ट्विटर पर झारखंड पंचायत सचिव अभ्यर्थी हैशटैग के जरिए मुख्यमंत्री को अपनी समस्याओं से अवगत कराया है। बता दें, अभ्यर्थियों ने बताया कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा 2017 में कुल तीन हज़ार अट्ठासी पदों के लिए पंचायत सचिव तथा निम्न वर्गीय क्लर्क का विज्ञापन निकाला गया था।
इस बहाली की सब प्रक्रिया सितंबर 2019 में पूर्ण कर ली गई थी, लेकिन 2017 से आज तक चार साल बाद भी अंतिम परिणाम फाइनल रिजल्ट झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा जारी नहीं किया गया है। गरीब और किसानों के साथ अन्याय कर रही सरकार, दीपक प्रकाश। किसानों के साथ हो रहे अन्याय, धान के बकाये के भुगतान को लेकर प्रदेश भाजपा ने राज्य भर में खेतों में धरना दिया। कार्यक्रम प्रदेश के सभी मंडलों के ग्यारह स्थानों पर संपन्न हुआ। इसमें हजारों की संख्या में किसान और पार्टी के कार्यकर्ता शामिल हुए। भाजपा ने धरना के माध्यम से सरकार से किसानों के बकाये के भुगतान की मांग की। झारखंड में दलितों के खिलाफ हो रहे अत्याचार को लेकर अमर बाउरी ने की राज्यपाल से मुलाकात। पूर्व मंत्री और विधायक अमर कुमार बाउरी ने शुक्रवार को राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने राज्यपाल को झारखंड में दलितों के खिलाफ हो रहे अत्याचार की घटनाओं से अवगत कराया और मामलों को संज्ञान में लेने की अपील की। बाउरी ने राज्यपाल से कहा कि प्रदेश में दलितों की जमीन लूटी जा रही है, न्यूनतम मजदूरी पर काम लिया जा रहा है, मना करने पर मारपीट की जाती है। प्रदेश में दलितों की स्थिति काफ़ी खराब है। स्वास्थ्य मंत्री ने किया 45 प्लस के लिए चलंत टीकाकरण का शुभारंभ। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने शुक्रवार को पूर्वी सिंहभूम जिले में ग्राम स्तर पर 45 प्लस आयु वर्ग के लोगों के लिए चलंत टीकाकरण अभियान का शुभारंभ किया। बता दें, सदर अस्पताल जमशेदपुर में मुख्य कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें मंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़े। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को टीकाकरण के लिए जागरूक करने के लिए अभियान चलाए गए हैं। ऐसे में चलंत टीकाकरण कार्यक्रम से लोगों को जोड़कर शत प्रतिशत लोगों का कोविड टीकाकरण कराने के लिए राज्य सरकार कृत संकल्पित है। झारखंड में ब्लैक फंगस से एक मरीज की मौत। झारखंड में शुक्रवार को ब्लैक फंगस से एक मरीज की मौत हुई है। राज्य में ब्लैक फंगस के कुल 132 मरीज हैं। इनमें उनासी मरीजों में ब्लैक फंगस के लक्षण पाए गए हैं, जबकि तिरपन मरीज संदिग्ध हैं। स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने शुक्रवार को प्रेस वार्ता में बताया कि ब्लैक फंगस से 26 मरीजों की अब तक मौत हुई है, जबकि 50 मरीज ठीक होकर हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो चुके हैं। झारखंड में शुक्रवार को 141 नए केस मिले हैं। बता दें, झारखंड में शुक्रवार को दो मरीजों की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार संतानवे है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या अठारह सौ ग्यारह है। बता दें, भारत में साठ हज़ार सात सौ उनचालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सात लाख चौवन हज़ार नौ सौ अस्सी है।
झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची उन्नीस, पूर्वी सिंहभूम अठारह, हजारीबाग चौदह, बोकारो छः, धनबाद तीन, रामगढ़ सात, पश्चिमी सिंहभूम पाँच, कोडरमा छः, पलामू एक, देवघर जीरो, गुमला अठारह, गिरिडीह छः, खूंटी एक, लातेहार तीन, सरायकेला खरसावां नौ, सिमडेगा आठ, गढ़वा सात, लोहरदगा दो, चतरा एक, गोड्डा दो, जामताड़ा दो, साहिबगंज दो, दुमका जीरो, पाकुड़ से एक मरीज एक्टिव हैं। खूंटी, सिमडेगा एवं गुमला में साई प्रशिक्षण केंद्र खोलने की मांग। झामुमो के पूर्व जिला अध्यक्ष दिलीप मिश्रा ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर खूंटी, सिमडेगा व गुमला जिले में sport authority of India SAI का केंद्र खोलने की मांग की है। बता दें, पत्र में मिश्रा ने कहा है कि खूंटी, सिमडेगा और गुमला जिला हॉकी की जननी है। टोक्यो ओलंपिक में खूंटी जिले के निकी प्रधान और सिमडेगा जिले की सलीमा टेटे का चयन हुआ है। ऐसे भी खूंटी में मरांग गोमके जयपाल सिंह से लेकर निकी प्रधान तक और भविष्य में न जाने कितने और खिलाड़ी ओलंपिक खेल में प्रतिनिधित्व करेंगे, कहा नहीं जा सकता। लाइट हाउस परियोजना को हस्तांतरित करने की मांग। राजधानी के जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र के मित्र मंडल मैदान में लाइट हाउस परियोजना और निर्माण कार्य के विरोध में शुक्रवार को बस्ती बचाओ संघर्ष समिति के प्रतिनिधिमंडल ने नगर विकास एवं आवास विभाग के सचिव विनय कुमार चौबे से मुलाकात की। प्रतिनिधिमंडल ने एचईसी क्षेत्र के मित्र मंडल मैदान से लाइट हाउस परियोजना को हस्तांतरित करने की मांग की। बता दें, समिति के संयोजक मंटू पासवान के नेतृत्व में मिलने पहुंचे प्रतिनिधिमंडल ने नगर विकास एवं आवास विभाग के सचिव विनय कुमार चौबे को मांगों से संबंधित ज्ञापन सौंपा। सीसीटीवी के जरिए होगी रांची की निगरानी। झारखंड की राजधानी रांची अब पूरी तरह सीसीटीवी की निगरानी में होगी। इसकी तैयारी शुरू हो गई है। इसके लिए स्मार्ट सिटी स्थित कंट्रोल रूम और पहले से काम कर रहा कचहरी स्थित कंट्रोल रूम को मर्ज किया जाएगा। बता दें, दोनों कंट्रोल रूम के आपस में लिंकअप होने के बाद पूरा शहर कैमरों की जद में आ जाएगा। इस पर काम भी शुरू हो गया है। देवघर उपायुक्त का नारा, टिकना है तो टीका लगवाना है। देवघर उपायुक्त की अध्यक्षता में शुक्रवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से देवघर नगर निगम के सफाई मित्र कर्मचारियों एवं बाबा मंदिर के आसपास खुदरा दुकानदार संघ के प्रतिनिधि व सदस्यों के साथ ऑनलाइन परिचर्चा सह बैठक का आयोजन किया गया। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में जब बाबा मंदिर का पट खुलेगा तब यात्रियों का आवागमन शुरू हो जाएगा, जिससे कि बाबा मंदिर के आसपास के दुकानों को कोरोना संक्रमण का खतरा हो सकता है। इससे बचाव का एकमात्र उपाय है सतर्कता व कोविड टीका। ऐसे में याद रखें कि टिकना है तो टीका लगवाना है के नारे के साथ बाबा बैद्यनाथ की नगरी को संक्रमण मुक्त बनाने के उद्देश्य से आप सभी टीकाकरण अभियान में बढ़ चढ़ कर भाग ले एवं जिला प्रशासन का सहयोग करें।
पलामू सांसद ने किसान हित को लेकर दिया धरना। चैनपुर प्रखंड के ग्राम काराकाट में शुक्रवार को सांसद विष्णु दयाल राम के नेतृत्व में किसान हित को लेकर व किसानों द्वारा उपज किए गए धान की क्रय सरकार द्वारा नहीं किए जाने के विरोध में किसानों के साथ खेतों में शांतिपूर्ण धरना दिया गया। मौके पर सांसद ने कहा कि किसानों की सारी समस्याओं का निदान उचित फोरम में किया जाएगा। यह कार्यक्रम हेमंत सरकार के विरुद्ध किसान विरोधी रवैया को लेकर राज्यव्यापी कार्यक्रम के तहत खेतों में किसानों के बीच किसानों की समस्या को लेकर किसानों के साथ आयोजित किया गया है। बंगाल की तरह झारखंड में भी राजभवन विवादों में। कांग्रेस का आरोप है कि भाजपा बंगाल की तरह झारखंड में भी राजभवन का गलत इस्तेमाल करना चाहती है। प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने शुक्रवार को कहा कि बार बार भाजपा के नेता राजभवन को ज्ञापन सौंप रहे हैं। राज्य में जनता के द्वारा चुनी गई पूर्ण बहुमत की सरकार है। ऐसे में मुख्यमंत्री के पास नहीं जाकर हर बात को लेकर राजभवन जाना कतई न्यायसंगत नहीं है। भाजपा संवैधानिक संस्थाओं और पदों की मर्यादा को तार तार करने में लगी हुई है। भाजपा के नेताओं को राजभवन की गरिमा का ख्याल रखते हुए राजनीतिक अखाड़ा नहीं बनने देना चाहिए। आरपीएफ अधिकारी के आवास पर नाबालिग से यौन शोषण मामला। पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर के रेलवे सुरक्षा बल के उप मुख्य सुरक्षा आयुक्त के रांची स्थित आवास पर बच्ची से यौन शोषण मामले में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने संज्ञान लिया है। आयोग ने मामले पर संज्ञान लेते हुए रांची के एसएसपी को पत्र लिखकर जांच रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया। बता दें, बच्चे की गोपनीयता को सुरक्षित रखते हुए सात दिनों के भीतर रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया गया है। गौरतलब है कि उप मुख्य सुरक्षा आयुक्त के आवास पर यौन शोषण का मामला सामने आने के बाद आरोपित जवान को बर्खास्त कर दिया गया था। व्हाट्सएप ग्रुप नहीं बनाने पर स्कूलों से जवाब तलब। धनबाद। कोरोना काल में घर में रह रहे बच्चों को पढ़ाई से जोड़ने के लिए व्हाट्सएप ग्रुप नहीं बनाने वाले सत्रह स्कूलों को धनबाद जिला शिक्षा अधीक्षक इंद्रभूषण सिंह ने शोकॉज किया है। बता दें, इन स्कूलों के प्रभारियों पर आरोप है कि विभाग द्वारा कई बार निर्देश देने के बाद भी इन लोगों ने बच्चों का व्हाट्सएप ग्रुप बनाने में कोई दिलचस्पी नहीं ली। इस वजह से इन स्कूलों के बच्चे के पास अभी तक ई कॉन्टेंट नहीं पहुंच रहा है। झारखंड के चौदह जिलों में नगर निकाय चुनाव की प्रशासनिक तैयारियां तेज। झारखंड के चौदह जिलों में नगर निकाय चुनाव की प्रशासनिक तैयारियां तेजी से चल रही है। निकाय चुनाव के लिए इकतीस जुलाई तक प्रशासनिक तैयारियां पूरी हो जाएगी। बता दें, यह बातें गुरुवार को राज्य निर्वाचन आयुक्त डीके तिवारी ने कही। उन्होंने कहा कि कुछ जिलों में पूर्ण बॉडी का चुनाव होना है, जबकि कुछ जिलों के नगर निकाय में रिक्त पदों के लिए उपचुनाव होने हैं।
फिजिकल कोर्ट शुरू करने की मांग। राज्य में कोरोना संक्रमण कम पड़ने के बाद फिर एक बार वकील फिजिकल कोर्ट शुरू करने की मांग कर रहे हैं। बता दें, वकील अपने जिलों के बार संघों और एसोसिएशनों को पत्र लिख फिजिकल कोर्ट शुरू करने का दबाव बना रहे हैं। कुछ वकीलों ने बार काउंसिल को भी इसके लिए पत्र लिखा है। बता दें, वकील बार काउंसिल को बैठक बुलाने को कह रहे हैं। सिविल कोर्ट 21 जून नहीं 28 जून से डे। सिविल कोर्ट 21 जून नहीं बल्कि सोमवार 28 जून से मॉर्निंग की जगह डे का हो जाएगा। बता दें, कोर्ट का काम सुबह साढ़े दस से शाम साढ़े चार बजे तक चलेगा। दोपहर डेढ़ से दो बजे तक लंच टाइम होगा। इसके बाद दो बजे से लेकर शाम साढ़े चार बजे तक न्यायिक कार्य होंगे। बता दें, कार्यालय सुबह दस से शाम पाँच बजे तक खुला रहेगा। इस संबंध में प्रभारी न्यायुक्त एस के शशि के हस्ताक्षर से रजिस्ट्रार ने अधिसूचना जारी कर दी है। वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के बढ़ते प्रसार के नियंत्रण एवं रोकथाम के मद्देनजर गुमला उपायुक्त शिशिर कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में जिला स्तरीय कोविड टास्क फोर्स की बैठक आईटीडीए भवन के सभागार में हुई। कोविड 19 के तीसरे लहर से निपटने हेतु सिविल सर्जन ने बताया कि सदर अस्पताल के ऊपरी तले में शिशुओं के लिए पीडियाट्रिक वार्ड की स्थापना की गई है। सदर अस्पताल में कुल 110 बेड हैं। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.